हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. आप भी सोच रहे होंगे नया बड़ा खुश लग रहा है आज। बिल्कुल भाई, खुशी की खबर लेके आया हूँ आपके साथ शेयर करने के लिए एंड सुन के आप भी खुश हो जाओगे क्योंकि भाई 2024 अच्छा, अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आया जी, अच्छी न्यूज़ लेके आया है। स्पेशली अगर मैं Early Childhood Educators की बात करता हूँ। मैंने गाइस काफ़ी वीडियोस डाली हैं, मैंने उसमें बताया भी था कि भाई अच्छा खासा, अच्छी खासी डिमांड है इस सेक्टर की, आप इस सेक्टर में एजुकेशन प्रोग्राम लेके आ सकते हो, स्टडी लाइक अपना सब्जेक्ट लेके आ सकते हो। जब हम इंडिया से इंटरनेशनल स्टूडेंट बन के आते हैं ना, तो हम सोचते हैं क्या प्रोग्राम ले, क्या प्रोग्राम। मैंने बताया था उसमें, उन वीडियोस में मैंने समझाया कि भाई ये प्रोग्राम लेके आ सकते हो which is very high in demand और आने वाले टाइम में भी इसकी जो डिमांड है वो बढ़ सकती है। उसी के रिगार्डिंग भाई न्यूज़ निकल के आई है जी कि भाई जो सैलरी है, जो वेज है per hour Early Childhood Educators वालों का बढ़ाया जाएगा, बढ़ाया जाएगा। लो जी, तो भाई बोल दिया गया जी कि 2024 में भाई जो इनका जो वेज होगा per hour that will be 23.86 dollars per hour. Just imagine भाई, जस्ट इमेजिन। जो भी educators licence child care centers में काम करते हैं भाई, 23.86 डॉलर्स पर आवर उनका जो मिनिमम वेज होगा भाई उतना हो जाएगा जी। तो भाई अच्छा खासा, अच्छी खासी इंक्रीज हुई, इंक्रीज हुई है भाई, इनका जो पर आवर वेज है अच्छा खासा इंक्रीज हो गया। तो भाई बधाई हो जो भी इसके लिए एलिजिबल हैं, जो भी सेक्टर्स में आते हैं, आपको बधाई हो भाई बहुत बहुत। एंड उससे भी गाइस एक बड़ी चीज़ ये भी है कि ये नहीं है कि ये सिर्फ इस साल के लिए है, उन्होंने बोला है कि भाई हर साल एक एक डॉलर बढ़ेगा, 23.86 से 24.86 नेक्स्ट ईयर और 25.86 बाय 2026 ये होगा। और भाई तो मतलब 2026 तक तो जी ये होगा ही होगा, एक डॉलर तो बढ़ेगा। तो भाई I mean this is really good, क्योंकि भाई अगर मैं बात करूं यार, मेरे काफ़ी नोन में हैं दोस्त या मेरे जो हैं Early Childhood Educators हैं, और वो कितना कमा रहे थे मुझे लगता है 18, 19, 20, 19, 20, 21 लगा लो, बट सीधा भाई 23.86, that which is a good number, like this is actually a big deal. तो भाई मतलब I am pretty excited, congratulations to all Early Childhood Educators भाई, आपकी सैलरी बढ़ी है, आपका पर आवर वेज बढ़ा है, आपको बधाई हो बहुत बहुत। 2024 में कह रहा हूँ भाई बहुत और भी बहुत सारी न्यूज़ निकल के आ रही है धीरे धीरे, तो जैसी जैसी न्यूज़ निकल के आएगी भाई आप लोगों को मैं बताता रहूँगा। मैं इसलिए गाइस Early Childhood का मैंने पहले बताया क्योंकि मैंने काफ़ी वीडियोस डाली थी और मैं बता रहा हूँ भाई आने वाले टाइम में ना अच्छी खासी डिमांड होने वाली है। अभी भी डिमांड है, आने वाले टाइम में और भी डिमांड होगी, ठीक है। और ये बढ़ाई भी गई इसलिए गई है, आप सोचो कि भाई शॉर्टेज जो है मार्केट में इस पर्टिकुलर फील्ड में, तो वो एटलीस्ट वो कहीं ना कहीं बढ़ जाए, वो शॉर्टेज ना हो in next couple of like couple of months में भी ईयर, राइट। लोग थोड़ा सा ज़्यादा सोचें इस फील्ड के बारे में, तो भाई अच्छा मूव है एंड लोग डिजर्व भी करते हैं। देखो मेहनत कर होती है, सब होता है, राइट। तो भाई अगर आप ये फील्ड आपका है या फिर सोच रहे हो आप ये फील्ड लेके आने की या इंडिया से या फिर किसी भी कंट्री से स्टडी वीज़ा की मैं बात करता हूँ, तो भाई मुझे लगता है कि हाँ this is the right course, ठीक है। एंड बाकी आपके इंटरेस्ट पे डिपेंड करता है, बट हाँ एज एज ऑफ नाउ बढ़ गई है भाई पर वेज, आप वेज पर आवर, ठीक है जी, 23.86 एंड हर साल एक एक डॉलर बढ़ता रहेगा। तो भाई बधाई हो, congratulation. At the same time आपको पता ही है भाई अक्टूबर में ओंटारियो का जो मिनिमम वेज है वो भी बढ़ने वाला है। 15.506, 16.55 हो गया था भाई 2023 में, ठीक है। अब देखते हैं जी, अभी तक कुछ पर्टिकुलर नंबर नहीं है कितना बढ़ेगा, वो मुझे लगता है थोड़े दिनों में या थोड़े महीनों में पता चल जाएगा। बट हाँ एज ऑफ नाउ बढ़ना ज़रूर है, ये पक्की खबर है। अक्टूबर में बढ़ेगा जी, कितना बढ़ेगा ये देखना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है जी। तो ये चीज़ें थी जी, मैंने सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर दूं। अच्छी न्यूज़ है, अच्छी इन्फॉर्मेशन है, आपको पता होना चाहिए। Early Childhood एजुकेटर एंड जो मिनिमम आपका मिनिमम वेज है ओंटारियो में वो कब बढ़ेगा, कितना बढ़ेगा, वो मैंने आपको बता दिया। कभी कब बढ़ेगा अक्टूबर में, कितना, वो भी हमारे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है, वो जल्दी मिल जाएगी हमें। तो जी see you next time guys, take care and ऐसी और अच्छी इन्फॉर्मेशन के लिए चैनल के साथ बने रहिए। मैं आपके साथ चीज़ें शेयर करता रहूँगा time to time and I see you next time guys winner topic and discussion. Till then stay calm, अपना ध्यान रखना एंड जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ सब्सक्राइब करो यार, सब्सक्राइब करो, सब्सक्राइब करो, ठीक है जी। चलो guys take care, love you, enjoy, अपना ध्यान रखना। Bye bye guys, happy new year, bye bye.